हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम class 4th की Subject English की NCERT की बुक Marigold के चैप्टर helen keller को पढ़ेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। तो ये जो चैप्टर है जिसका नाम है helen keller. तो helen keller जो है, पहले हम इनके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो helen keller जो है ये अमेरिका की ऑथर रही हैं और एजुकेशनलिस्ट भी रही हैं। तो ये जो स्टोरी है, ये जो चैप्टर है, इनके बारे में है। helen keller जो है उनके साथ बचपन में कुछ ऐसा हुआ जिसके कारण से उन्हें दिखाई देना बंद हो गया और ना ही वो सुन सकती थी। It means बचपन से ही वो ना तो देख सकती थी और ना ही सुन सकती थी। तो यहाँ पर हम helen keller के बारे में पढ़ेंगे कि helen keller कौन थी, उन्होंने क्या किया और उनके साथ क्या हुआ था। It was the summer of 1880। ये जो है समर यानी कि गर्मियाँ, सन 1880 की गर्मियों की बात थी। A healthy baby girl was born in a small town in Alabama. कि एक स्वस्थ बेबी गर्ल यानी कि एक बहुत ही स्वस्थ प्यारी सी बच्ची ने एक छोटे से शहर अलाबामा में जन्म लिया। Her parents loved her dearly. उसके माता-पिता उसे बहुत ही प्यार करते थे। And named her Helen Keller, और उसका नाम helen keller रख दिया। But one day the baby became ill. लेकिन एक दिन क्या हुआ, एक दिन जो बेबी थी, बच्चा था, वो बीमार हो गया। एंड डे आफ्टर डे, और दिन प्रतिदिन हर फीवर स्टेड हाई, उसका जो बुखार था वो बहुत बढ़ता गया। Everyone in the family tried to help her to get better. उसके परिवार में प्रत्येक ने यानी कि सभी ने उसकी मदद करने की यानी कि उसको अच्छा करने के लिए उसकी मदद करने की कोशिश की। But all they could say was, लेकिन उन सभी ने बस यही कहा, there is nothing more we can do, कि अब कुछ नहीं बचा है जो हम इसके लिए कर सकते हैं। It means अब हम इसके लिए कुछ नहीं कर सकते। It means हम बहुत कर चुके हैं, जितना कर सकते थे हम कर चुके हैं। The baby may not live. अब वो कहते हैं कि शायद ये जो बच्चा है ये जीवित ना रहे। हेलन लिव्ड, लेकिन क्या हुआ, हेलन जीवित रही। But she was not the same after her illness. लेकिन अपनी बीमारी के बाद वो बिल्कुल पहले जैसी नहीं थी। It means बीमार हो गई तो जो वो पहले थी अपनी बीमारी से ठीक होने के बाद वो वैसी नहीं रही। समथिंग इज़ वेरी रॉन्ग, उसके साथ कुछ बहुत गलत हुआ था। हर मदर सेड, उसकी माँ ने कहा कि उसके साथ में कुछ गलत हुआ है। At last they found out, और अंत में उन्होंने पता लगा लिया व्हाट वॉज रॉन्ग, कि उसके साथ क्या गलत हुआ था। The child could not see और हियर, जो बच्चा था वो ना तो देख सकता था और ना ही सुन सकता था। The baby grew into a little girl. अब क्या हुआ कि धीरे धीरे जो बच्चा था वो बड़ा हो गया और वो बच्ची जो है धीरे धीरे एक छोटी सी लिटिल गर्ल हो गई, यानी कि छोटी बच्ची हो गई। Her parents felt sorry for her. अब जो है उसके माता पिता को उसके लिए बहुत ही बुरा लगता था। हेलन ऑफन क्राइड, हेलन जो है हमेशा रोती थी and held on to her mother, और उसकी जो अपनी माँ थी अपनी माँ को हेल्ड ऑन पकड़ लेती थी। Give the poor child what she wants, her father would say. उसके पिताजी कहते थे, जो उसके फादर थे वो कहते थे कि जो ये बेचारी बच्ची मांगती है उसे वो दे दो। Though Helen could not hear और सी, यद्यपि हेलन जो है ना तो वो देख सकती थी और ना ही सुन सकती थी। She was a bright little girl, लेकिन वो बहुत ही तेज बच्ची थी, बहुत ही ब्राइट यानी कि बहुत ही तीव्र बुद्धि वाली छोटी लड़की थी। सम पीपल थॉट, कुछ लोगों ने सोचा, Helen could not learn anything, कि हेलन जो है वो बड़े होकर यानी कि अब वो बड़ी हो रही है तो वो कुछ भी नहीं सीखेगी, बिकॉज ना तो वो देख सकती है और ना ही सुन सकती है। Her mother did not agree, लेकिन इस बात को सुनकर उसकी माँ जो है वो सहमत नहीं थी। Helen is very smart, Helen जो है बहुत ही स्मार्ट है, बहुत ही तीव्र बुद्धि है। शी सेड, उन्होंने कहा, एंड एडिड, और ये भी कहा, द प्रॉब्लम इज, कि समस्या तो ये है, how can we reach her, कि हम जो है उस तक कैसे पहुँचें, कि जैसे कि वो देख नहीं सकती है और नहीं सुन सकती है, कि प्रॉब्लम ये है कि हम उसको जो है कैसे समझाएं। She is locked up inside herself, कि वो तो जो है अपने आप में ही अंदर बिल्कुल लॉक हो गई है। Helen began to grow wild, अब क्या हुआ, जैसे जैसे हेलन जो है वो बड़ी हुई वो जो है अब जंगली हो गई। वाइल्ड यानी कि वो असभ्य होने लग गई। She would not let anyone comb her hair. अब क्या होता है, वाइल्ड यानी कि वो जो है अपने हेयर्स को, अपने बालों को किसी से भी कॉम्ब नहीं करने देती थी, वो जो है रोने लगती थी, चिड़चिड़ी हो गई थी। Her clothes were always dirty, उसके जो कपड़े होते थे हमेशा डर्टी रहते थे, गंदे रहते थे। शी वॉज ऑफन एंग्री, और वो जो है बहुधा एंग्री यानी कि बहुत क्रोधित हो जाती थी। Sometimes she even lay on the floor, और कभी कभी तो वो फ्लोर यानी कि फर्श पर लेट जाती थी। एंड किक्ड हर फीट, और अपने पैरों में ठोकर मारती थी यानी कि किक करती थी। हर पेरेंट्स थॉट, उनके उसके माता पिता ने सोचा, that they should find a teacher for her, कि उन्हें जो है उसके लिए एक टीचर जो है वो फाइंड आउट करनी चाहिए, ढूंढनी चाहिए। Miss Sullivan, a young teacher, agreed to help Helen to learn to see the world. अब क्या होता है कि मिस सुलिवान एक यंग टीचर होती हैं जो कि हेलन की मदद करने के लिए तैयार हो जाती हैं, उसे सिखाने के लिए, उस संसार को दिखाने के लिए वो तैयार हो जाती हैं।
Miss Sullivan gave Helen a doll. अब क्या होता है, मिस सुलिवान जो है उसे सिखाना शुरू कर देती हैं, तो मिस सुलिवान उसे एक डॉल देती हैं, गुड़िया देती हैं। डॉल स्पेल्स डॉल। अब वो कहती हैं कि आपको बोलना है कि डॉल, यानी कि आपको क्या लिखना है कि डॉल लिखना है। She spelled the word with her fingers into Helen's hand. अब क्या करती हैं वो अपनी फिंगर से, जो अपनी उंगली से हेलन के हाथ में क्या लिखती हैं, डॉल वर्ड लिखते हैं। She made the letters with special hand sign. क्या करती हैं, उसके हाथ पर शी मेड बनाती हैं लेटर्स को विद स्पेशल हैंड साइन, एक स्पेशल यानी कि विशेष हैंड साइन के साथ। हेलन कॉपीड हर टीचर। अब क्या होता है, हेलन जो है अपनी टीचर को जो है कॉपी करती है, सेम लिखती है, एंड स्पेल्ड डॉल, और डॉल ही लिख देती है। But she did not understand, लेकिन वो जो है समझती नहीं थी, उसे समझ नहीं आता था कि ये सब क्या है, ये क्या लिख रही हैं। व्हाट शी वॉज डूइंग, कि वो क्या कर रही थी। Helen liked Miss Sullivan. Helen को जो है मिस सुलिवान जो कि उसकी टीचर थी वो बहुत पसंद थी। शी वॉज स्ट्रिक्ट, वो जो है बहुत स्ट्रिक्ट थी, गंभीर थी, बट काइंड, लेकिन दयालु थी। She spelled a lot of words for Helen. उन्होंने जो है हेलन के लिए बहुत सारे वर्ड्स जो हैं वो लिखे ऑन हर हैंड, उसके हाथ पर। डे एंड नाइट, दिन रात उन्होंने मेहनत की to make Helen understand, Helen को समझाने के लिए, यानी कि हेलन को समझने के लिए कि वो समझ जाए कि ये सब क्या है। One day her teacher made Helen put her hand into running water. एक दिन क्या हुआ, उसकी टीचर ने हेलन के हाथ को बहते हुए पानी में डाल दिया। देन शी स्पेल्ड वाटर, और तब उन्होंने वाटर लिखा, W A T E R उसके हैंड पर लिखा। सडनली हेलन अंडरस्टूड, अचानक से हेलन जो है समझ गई दैट वाटर मीन्ट, कि वाटर जो है इसका मतलब समथिंग वेट, कि कुछ गीला है, कि जो पानी है उसका मीनिंग कुछ गीला है। रनिंग ओवर हर हैंड, जो कि उसके हाथ पर बह रहा था। शी अंडरस्टूड, और वो समझ गई that words were the most important things, ये जो वर्ड्स हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ हैं इन द वर्ल्ड, इस संसार में। Words would tell her everything, words जो कि शब्द थे, शब्दों ने ही उसे सब कुछ बताया। शी वांटेड टू नो, जो कुछ भी वह जानना चाहती थी। इट मीन्स वर्ड्स की अपनी इंपॉर्टेंस है किसी भी चीज़ को जानने के लिए, तो इसलिए जो है जो भी वो जानना चाहती थी वर्ड्स ने उसे वो सब कुछ सिखाया। तो आपको ये लेसन अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अब देखते हैं इस लेसन में कुछ न्यू वर्ड्स आए हैं। तो न्यू वर्ड्स हैं डियरली, डियरली यानी कि प्रिय, इलनेस कहते हैं बीमारी को, अग्रीड सहमत हो गई, इम्पोर्टेंट यानी कि महत्वपूर्ण। तो आपको ये जो है अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.